हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश पटवारी और ग्रुप टू के लिए प्रबंधन का सोलवा भाग करने वाले हैं। इसके पंद्रह भाग हम कर चुके हैं। बहुत ही शानदार ये एमसीक्यू हैं, सभी टॉपिक कवर हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन है? तो वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक हैं विंस्लो टेलर। कौन है? विंस्लो टेलर हैं, फ्रेडरिक विंस्लो टेलर हैं। इनको नॉर्मली टेलर का ही ऑप्शन आता है, तो इनका सिद्धांत दिया था फ्रेडरिक विंस्लो टेलर ने। वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत पुस्तक के लेखक हैं। दूसरा है, अभिप्रेरण के समता विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? समता विचारधारा जे एस एडम्स, पोर्टर और लॉलेर, एल्टन मियो और एफ डब्ल्यू टेलर, इनमें से कौन है जो समता विचारधारा के प्रतिपादक हैं? फ्रेंड्स चार सौ सैंतीस क्वेश्चन हमने पंद्रह पिछले पंद्रह भाग में कर चुके थे, इसलिए ये चार सौ अड़तीस से स्टार्ट किया है। तो अभिप्रेरण की समता विचारधारा के प्रतिपादक हैं जे एस एडम्स। कौन है? जे एस एडम्स। एडम्स समता विचारधारा के प्रतिपादक हैं। याद रखिएगा, एडम्स किसके हैं? समता विचारधारा के प्रतिपादक हैं। बहुत सारे सिद्धांत तो मैंने करवाए थे ट्रिक द्वारा, उसमें ये मैंने विचार ये वाला करवाया था अभिप्रेरण की समता विचारधारा की समान करने के लिए कोई भी चीज़ हम उसमें और एड ऑन कर देते हैं, तो इससे ऐसे ही ट्रिक करवाई थी मैंने। तो समता और ये ऐड से आप लोग ट्रिक बना के याद कर लेना। तो अभिप्रेरणा की समता विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? जे एस एडम्स हैं। कौन है? जे एस एडम्स। अगला क्वेश्चन है, कर्मचारी केंद्रित पर्यवेक्षण विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? कर्मचारी केंद्रित, जो केवल कर्मचारी पर केंद्रित हो, उस विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? Elton Mayo, McGregor, Peter Drucker या रेंसिस लिंकर्ट। कर्मचारी केंद्रित पर्यवेक्षण विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? तो कर्मचारी केंद्रित पर्यवेक्षण प्रतिभा पर्यवेक्षण विचारधारा के प्रतिपादक हैं रेंसिस लिंकर्ट। कौन है? रेंसिस लिंकर्ट हैं कर्मचारी केंद्रित पर्यवेक्षण विचारधारा के प्रतिपादक। अगला क्वेश्चन है, गतिनायक, कार्य मार्ग, लिपिक आदि को किसके संबंध में प्रयुक्त करते हैं? रेखा संगठन, क्रियात्मक संगठन, रेखा तथा स्टाफ संगठन। तो जो गतिनायक होता है, गति को बता, गति मतलब करने वाला, बताने वाला, गति के मार्ग बताने वाला, कार्य मार्ग या लिपिक आदि क्या होते हैं? ये क्रियात्मक संगठन होते हैं। गतिनायक, कार्य मार्ग, लिपिक आदि को किसके संबंध से प्रयुक्त किया जाता है? क्रियात्मक संगठन में प्रयुक्त किया जाता है। किसमें? क्रियात्मक संगठन में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के संगठन में अधीनस्थ को एक से अधिकतम उच्चाधिकारी के अधीन कार्य करना होता है? मतलब एक अधीनस्थ है और उसके बहुत सारे अधिकारी हैं, तो ऐसा किस प्रकार के संगठन में होता है? रेखा संगठन, रेखा तथा स्टाफ संगठन, क्रियात्मक संगठन। तो ये होता है क्रियात्मक संगठन। क्रियात्मक संगठन में अधीनस्थ को एक से अधिकतम उच्चाधिकारी के अधीन कार्य करना होता है।
अगला क्वेश्चन है, प्रबंधकों से सलाह देना अंकेक्षक के उद्देश्य हैं। कौन से उद्देश्य होते हैं? प्रबंधकों से अगर सलाह ले रहे हैं तो प्रधान, मुख्य, सहायक या सामाजिक। तो प्रबंधकों से सलाह लेना अंकेक्षक का सहायक उद्देश्य होता है। कौन सा होता है? सहायक उद्देश्य होता है। इसका अगला वीडियो मैं परसों लेके आऊँगी। अधीनस्थों की संख्या अधिक ना हो, यह अवधारणा किसने प्रतिपादित की? जो अधीनस्थ हों उनकी संख्या अधिक ना हो, यह किसका सिद्धांत है? आदेश की एकता का, अभिप्रेरणा का, नियंत्रण के विस्तार का या नेतृत्व के सिद्धांत का? तो अधीनस्थों की संख्या अधिक ना हो, ये आदेश की एकता का सिद्धांत है। किसका है? आदे, आदेश की एकता का सिद्धांत ये बोलता है कि एक अधीनस्थ का एक ही अधिकारी होना चाहिए तो वो ज़्यादा अच्छे से काम कर पाएगा। एक अधीनस्थ को चार से पाँच लोग ऑर्डर देंगे तो वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। तो क्या होगा इसका? आदेश की एकता का। अगला है, पहली बार वैज्ञानिक प्रविधि के माध्यम से नेतृत्व का अध्ययन और विश्लेषण किस अध्ययन के तहत किया गया? पहली बार वैज्ञानिक प्रविधि के माध्यम से नेतृत्व का अध्ययन और विश्लेषण किस अध्ययन के तहत किया गया? मिशिगन नेतृत्व अध्ययन, इयोवा नेतृत्व अध्ययन, ओडियो ओहियो स्टेट नेतृत्व अध्ययन, कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा इयोवा नेतृत्व अध्ययन। पहली बार वैज्ञानिक प्रविधि के माध्यम से नेतृत्व का अध्ययन और विश्लेषण, वैज्ञानिक प्रविधि, तो वैज्ञानिक विधि के माध्यम से नेतृत्व का अध्ययन किसके तहत किया गया था? इयोवा नेतृत्व अध्ययन के तहत किया गया था। अगला है, प्रबंध के कौन से कार्य को हम उपलब्धि का लेखा कह सकते हैं? प्रबंध के कौन से कार्य को हम उपलब्धि का लेखा कह सकते हैं? नियोजन, समन्वय, नियंत्रण या संगठन। तो इनमें से किसको उपलब्धि का लेखक कह सकते हैं? नियोजन, समन्वय, नियंत्रण या संगठन। तो इसको कहते हैं नियंत्रण को। किसको कहते हैं? नियंत्रण। प्रबंधक का कौन से कार्य को हम उपलब्धि का लेखा कहते हैं? नियंत्रण को। किसको कहते हैं? नियंत्रण। नियंत्रण को हम उपलब्धि का लेखा कहते हैं। किसको कहते हैं? नियंत्रण को। याद रखिएगा, नियंत्रण उपलब्धि का लेखा है, उपलब्धि का लेखा जोखा है क्या? नियंत्रण। संचालन प्रशासन का हृदय होता है, यह किसने कहा था? फ्योल ने, ओडोनेल ने, डिमोक ने या डेल योडर ने? संचालन प्रशासन का हृदय होता है, यह किसने कहा था? ये कहा था डेल योडर ने। किसने कहा था? डेल योडर ने कहा था कि संचालन प्रशासन का हृदय होता है। अगला है, मौद्रिक अभिप्रेरणाओं के स्थान पर अमौद्रिक प्रेरणाओं पर अधिक बल देने वाली मानवीय संबंध विचारधारा के प्रतिपादक कौन हैं? टेलर, रेंसिस लिकर्ट, एल्टन मियो या पीटर ड्रकर? तो मानवीय संबंधी विचारधारा के प्रतिपादक हैं एल्टन मियो। मानवीय माँ से मानवीय माँ से मियो, तो मानवीय संबंध विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? Elton Mayo. Friend, description box में आपको मेरे व्हाट्सअप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा की लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज शाम को जो है पूरा मैराथन वीडियो लेके आने वाली हूँ करंट अफेयर्स का। उसमें हम पूरे साल के पुरस्कार पढ़ेंगे, जो भी पुरस्कार जिस भी क्षेत्र में जितने भी पुरस्कार हैं उसको हम पढ़ेंगे आज रात को। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अगर आप इंस्टा पर इंस्टा पे हैं तो आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। Akanksha A K A N K S H A one nine five seven मेरी इंस्टा आईडी है, आप मुझे यहाँ पर जाके फॉलो कर सकते हैं। यहाँ भी आपको महत्वपूर्ण अपडेट, महत्वपूर्ण वीडियो, महत्वपूर्ण मोटिवेशनल थॉट मिलते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, how behavioural how behaviour scientist can help business नामक पुस्तक के लेखक के कौन है? How behavioural scientist can help business नामक पुस्तक के लेखक हैं S B Budhiraja, D C Miller, Pandit Srinivas या आर एल कैट्स। तो इसके हैं डी सी मिलर। कौन है? डी सी मिलर हैं। डी सी मिलर इस पुस्तक के लेखक हैं। क्या है पुस्तक का नाम? आप तो ऐसे याद रखो, how behaviour Miller, how behaviour और क्या याद रखो मिलर, मतलब हाउ बिहेवियरल पुस्तक कौन की है? मिलर की है। तो हाउ बिहेवियरल और याद रखो मिलर, ऐसे करके आप याद रख लो इसको। अगला है ऑडवे टीड चेस्टन आई वर्नार्ड किस विचारधारा के प्रवर्तक थे? क्या बोल रहे हैं? ऑडवे टीड एवं चेस्टर आई वर्नार्ड किस विचारधारा के प्रवर्तक थे? क्रियात्मक संगठन, नियोजन, नेतृत्व की गुणमूलक विचारधारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका है ऑडवे टीड एवं चेस्टर आई वर्नार्ड थे नेतृत्व की गुणमूलक विचारधारा के प्रवर्तक। अगला क्वेश्चन है, नियंत्रण किससे संबंधित है? उत्पादन क्षमता से, कार्य से, नियोजन से या नेतृत्व से? तो नियोजन, नियंत्रण इनमें से किससे संबंधित है? नियंत्रण नियोजन से संबंधित है। किसी भी प्रबंधक का सबसे पहला काम होता है नियोजन। क्या होता है? नियोजन। और सबसे लास्ट का काम होता है नियंत्रण। सबसे पहला होता है प्रबंधक का कार्य नियोजन, और सबसे अंत का कौन सा होता है? नियंत्रण होता है। और ये दोनों ही आपस में संबंधित है। नियंत्रण किससे संबंधित है? नियोजन से। अगला है, समर्थन विवरण तैयार किया जाता है। समर्थन विवरण कब तैयार किया जाता है? 21 दिसंबर को, 1 जनवरी को, खाता बंद करने की तिथि को, या इनमें से कोई नहीं। तो समर्थन विवरण कब तैयार किया जाता है? जब आपका खाता बंद किया जाता है, मतलब ख़त्म, जब खाता बंद करने की तिथि आती है तब समर्थन विवरण तैयार किया जाता है। तो समर्थन विवरण कब तैयार किया जाता है? खाता बंद करने की तिथि को समर्थन विवरण तैयार किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विज्ञापन भर्ती का कौन सा स्रोत है? विज्ञापन भर्ती, भर्ती के लिए विज्ञापन देना, ये कौन सा स्रोत होता है? आंतरिक भर्ती या बाहर भर्ती? तो जब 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 आप बाहर से किसी लोगों को अंदर ले रहे हो तो वो कौन सी भर्ती कहलाएगी? वो बाहर भर्ती। विज्ञापन के द्वारा आप कर्मचारियों को ले रहे हो तो वो भर्ती कौन सी भर्ती कहलाएगी? वो बाहर भर्ती कहलाएगी, बाहरी भर्ती कहलाएगी।
अगला है लाभ का प्रत्याशा, लाभ की प्रत्याशा मत करो और सभी संभावित हानियों के लिए आयोजन करो की नीति निम्न प्रथा के कारण उत्पन्न होती है। तो लाभ की प्रत्याशा मत करो और सभी संभावित हानियों के लिए आयोजन करो की नीति किसके कारण उत्पन्न होती है? प्रकटीकरण, सामंजस्य, रूढ़िवादिता या सारता। तो किसके कारण होती है? ये होती है रूढ़िवादिता के कारण। किसके कारण होती है? रूढ़िवादिता के कारण। प्रमाणकों की जांच कौन करता है? प्रमाणक, प्रमाणन, निरीक्षण या सत्यापन। तो प्रमाणन करता है। प्रमाणकों की जांच कौन करता है? प्रमाणन प्रमाणकों की जांच करता है। अगला क्वेश्चन है, एक लेखांकन। अब फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो बजट होता है, बजट कितने प्रकार के होते हैं, बजट कितने प्रकार के होते हैं। कमेंट कमेंट जरूर किया कीजिए। कमेंट ही एक ऐसा माध्यम है जिसके कारण मुझे को या पता रहता है कि कौन-कौन मेरे वीडियोस देख रहे हैं। कमेंट के ही द्वारा ही मैं नाम देख पाती हूँ आपका, क्योंकि मैं लाइव तो पढ़ाती नहीं हूँ, तो मैं आपको लाइव देख सकूँ चैट में, तो एक कमेंट ही ऐसा माध्यम है तो जिससे मैं आपको देख पाती हूँ। तो आप लोग कमेंट ज़रूर किया कीजिए। जिन लो, जो लोग स्पेशली मेरे वीडियोज़ पसंद करते हैं वो ज़रूर कमेंट किया कीजिए। क्वेश्चन है, एक लेखांकन अवधारणा जिसके अनुसार व्यापार खाते में अंतिम स्टॉक को जमा करने का रिवाज अपेक्षित है, वो क्या कहलाता है? मतलब एक लेखांकन अवधारणा है जिसमें व्यापार खाते में जो अंतिम स्टॉक होता है उसको जमा करने का रिवाज होता है, वो क्या होता है? उसको बोलते हैं लागत। जमा स्टॉक, जो व्यापार खाते में अंतिम स्टॉक जमा करने का जो रिवाज है, मतलब वो जो ये जो लागत निकल आई है जो आपकी, वो हो, क्या कहलाती है? लागत होती है, जितना आपने इसमें खर्च किया है, इन्वेस्ट किया है। अगला है, चालू संस्था के अनुसार ऐसी कल्पना की जाती है कि एक व्यवसाय रखता है बहुत लंबा जीवन, अपरिमित जीवन, सीमित जीवन, कोई जीवन नहीं। तो चालू संस्था के अनुसार ऐसी कल्पना की जाती है कि एक व्यवसाय रखता है अपरिमित जीवन। एक व्यवसाय चालू कल्पना के अनुसार, चालू चालू संस्था के अनुसार कैसा होता है? अपरिमित होता है। मिथ्यापूर्वक बढ़ाया जाता है क्या? विक्रय वापसी को छुपाकर, दायित्वों का अधिक अनुमान लगाकर, पूंजीगत व्यय को आगम मानकर या पूर्वदत्त व्यय को छोड़कर। तो मिथ्यापूर्वक बढ़ाया जाता है क्या? विक्रय वापसी को छुपाकर। मिथ्यापूर्वक क्या बढ़ाया जा सकता है? विक्रय वापसी को छुड़ाकर, छुपाकर। यदि अब एक, यदि एक फर्म अपने ग्राहक से प्राप्त अग्रिम राशि को अपनी आय मान लेती है तो वह किस अवधारणा का उल्लंघन करे? मतलब एक फर्म को एक ग्राहक से कोई राशि मिली है और वह उसको इसी को अपनी आय मान लेती है, तो वह किस अवधारणा का उल्लंघन कर रही है? लागत अवधारणा, मुद्रा मापन अवधारणा, वसूली अवधारणा या पृथक अस्तित्व अवधारणा। तो वो कर रही है वसूली अवधारणा का। किस किस अवधारणा को उल्लंघन कर रही है फर्म? अपनी वसूली अवधारणा का उल्लंघन कर रही है। किसका कर रही है? वसूली अवधारणा का उल्लंघन कर रही है।
अगला क्वेश्चन है, यदि आर्थिक चिट्ठे में भवन को उसकी क्रय लागत की बजाय उसकी बाजार कीमत पर दिखाया जाता है, एक आर्थिक चिट्ठा है आपका जो, और उसमें एक भवन है, भवन में उसमें जो आपने खरीदा है वो लागत ना दिखाई जाए, मतलब बल्कि वो दिखाई जाए जो बाजार में लागत, जो बाजार में उसकी रेट चल रही है, तो भाई किस लेखांकन सिद्धांत का उल्लंघन होता है? लागत अवधारणा, समानता की परिपाटी, सतर्कता परिपाटी या मुद्रा मूल्यांकन अवधारणा। तो ये किस में कहलाएगी? लागत अवधारणा में कहलाएगी। क्या कहलाएगी? लागत अवधारणा का उल्लंघन कहलाएगी। कि आपने लागत का जो लगी है आपने वो बताया नहीं है, आपने तो डायरेक्ट बाजार मूल्य बता रहे हैं, तो ये किसका हो जाएगा? लागत अवधारणा का उल्लंघन हो जाएगा। स्वामी द्वारा व्यवसाय में लगाई गई राशि किस खाते में जमा होती है? आहरण, पूंजी, रोकड़ या संपत्ति खाता। तो जो भी मालिक द्वारा जो व्यवसाय में पूंजी लगाई जाती है वो किसमें जमा होती है? वो पूंजी खाते में जमा हो जाती है। किसमें जमा हो जाती है? पूंजी खाते। फ्रेंड, जिससे आप ये पढ़ रहे हैं, अगर आप इस क्वेश्चन की पीडीएफ लेना चाहते हैं, ये पूरे चौदह सौ तिरसठ प्लस प्रश्न हैं, ये देख ही सकते हैं आप, ये चौदह सौ तिरसठ प्लस एमसीक्यू की पीडीएफ है जिससे मैं पढ़ा रही हूँ, इसी तरह के ये एमसीक्यू है। तो इसकी पीडीएफ आप नाइन्टी रुपीज़ में परचेस कर सकते हैं, नब्बे रुपये में आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ में अगर आप हमारे करंट अफेयर्स की भी प्रश्नोत्तरी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, निन्यानवे रुपये में आपको करंट अफेयर्स की प्रश्नोत्तरी मिल जाएगी। और ये मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स की ई बुक है, इसमें साल भर का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स है, इसकी ई बुक आपको पचास रुपये में मिल जाएगी, उनचास रुपये में है। और ये M P P S C prelims का पैकेज है, इसमें टोटल आपको ग्यारह बुकलेट मिलती हैं, बहुत ही शानदार वन लाइनर फैक्ट में फ्लो चार्ट डायग्राम सहित ये पूरे नोट्स यूनिट वाइज तैयार किए गए हैं, जिसका चार्ज पच्चीस सौ निन्यानवे है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पटवारी के नोट्स और प्रीलिम्स के नोट्स के साथ कि इनके साथ आपको एक व्हाट्सएप का ग्रुप दिया जाता है, इस ग्रुप में आपकी तैयारी कराई जाती है। ये ग्रुप आपके लिए एक रामबाण कोचिंग का काम करता है, एक ऑनलाइन कोचिंग का काम करता है, जहां हर डेली अलग-अलग टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन दिए जाते हैं। एग्जाम आने के पहले से ही आपकी तैयारी स्टार्ट करवा दी जाती है, जिससे आप एग्ज़ाम तक बिल्कुल हर तरह के क्वेश्चन से बिल्कुल परिपक्व हो पाएँ। तो अगर आप हमारे पटवारी के नोट्स लेना चाहते हैं, ग्रुप लेना चाहते हैं पटवारी का, या आप हमारे प्रीलिम्स के नोट्स तो ग्रुप लेना चाहते हैं, तो आप मुझे ऊपर ये नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आप ये प्रबंधन की पीडीएफ लेना चाहते हैं या करंट अफेयर्स की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो भी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो हमने अब, अभी कौन सा क्वेश्चन पढ़ा था कि स्वामी द्वारा जो व्यवसाय में लाई गई राशि होती है किस खाते में जमा होती है? पूंजी खाते में। अगला है, मुद्रा मापन अवधारणा के अनुसार निम्नलिखित में से किसका लेख पुस्तकों में नहीं किया जाता है? ट्रेडमार्क का, श्रमिकों की कार्यकुशलता का, कार्यकुशलता का, मशीनी की लागत का या ख्याति का। इनमें से किसका उल्लेख पुस्तकों में नहीं किया जाता है? श्रमिकों की कार्यकुशलता। श्रमिकों की कार्यकुशलता का उल्लेख पुस्तक में नहीं किया जाता। किसका नहीं किया जाता? श्रमिकों की कार्यकुशलता का उल्लेख नहीं किया जाता।
अगला है, बैंक समाधान विवरण के उद्देश्य से रोकड़ वही का अर्थ होता है। क्या होता है? छोटी रोकड़ वही, नगद खाता, रोकड़ और बैंक स्तंभ वाली रोकड़ वही या बैंक खाता। तो बैंक समाधान विवरण के उद्देश्य में रोकड़ का वही का उद्देश्य होता है रोकड़ और बैंक स्तंभ वाली रोकड़ वही। क्या होता है? रोकड़ होता है और बैंक स्तंभ वाली रोकड़ वही होता है। तो ये बैंक समाधान विवरण का उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन है, दस हजार रुपये के मूल्य के माल का बीमा कराया गया, नाम डाला जाने वाला खाता कौन सा है? दस हजार रुपये के मूल्य का बीमा कराने जाने वाला नाम क्या खान, क्या नाम डाला जाएगा, तो किस नाम से डाला जाएगा? मतलब आपने, आपने इतने का बीमा कराया है, इतने माल का, तो क्रय खाता, माल खाता, बीमा कंपनी खाता, इनमें से कोई भी नाम इसमें नहीं कहलाएगा। जनरल से जमा एवं नाम मदों को खाता वही में उनके अलग-अलग खातों को अंतर्गत अंतरित करने की प्रक्रिया, मतलब जनरल से जमा में करा और जन मतलब जनरल खाते से जमा में आपने ट्रांसफ़र किया और जो भी नाम मद थी उनको खाता वही में अलग-अलग खातों को अंतरित करने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है? बिल बनाना, खतौनी, जनरल प्रविष्टि या शेष निकालना। तो ये कहलाती है खतौनी। जनरल से जमा में आपको ट्रांसफ़र करना है और जनरल से जमा एवं नाम मदों को खाता वही में उनके अलग-अलग खातों को अंतरित करने की प्रक्रिया, अलग-अलग खातों में भेजने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? खतौनी कहलाती है। व्यक्तिगत उपयोग के लिए माल निकालना एक हज़ार रुपये, नाम डाले जाने वाला खाता कौन से, मतलब व्यक्तिगत उपयोग के लिए आपने एक हज़ार रुपये निकाले तो इसके लिए जो खाता कहलाएगा वो कौन सा खाता कहलाएगा? वो कहलाएगा आहरण खाता। कौन सा कहलाएगा? आहरण खाता कहलाएगा। अगर आपने व्यक्तिगत उपयोग के लिए निकाले हैं एक हज़ार रुपये तो आहरण खाते के अंतर्गत आएगा। व्यापारिक स्कंध का सत्यापन किस प्रकार करेंगे? प्रतिभूति का निरीक्षण करके, मूल्यांकन की जांच करके, प्राप्त ब्याज की जांच करके या रोकड़ की गिनती जांच करके। तो व्यापारिक स्कंध का समापन करेंगे मूल्यांकन की जांच करके। किससे करेंगे? मूल्यांकन की जांच करके करेंगे व्यापारिक स्कंध का सत्यापन। कौन सा खाता हमेशा नाम शेष रखता है? खाता जिससे राशि प्राप्त होनी है, करनी है, किसी साझेदार का चालू खाता, खातेदार जिन्हें व्यवसाय से भुगतान पाना है, या बैंक ओवरड्राफ्ट। तो इसका आंसर है खाता जिनसे राशि प्राप्त करनी। कौन सा खाता हमेशा नाम शेष रखता है? तो ऐसा खाता जिनसे राशि प्राप्त करनी है वो रखता है। निःशुल्क नमूने के रूप में माल वितरित किया गया पाँच हज़ार रुपये, तो जमा किया जाने वाला खाता क्या होगा? नमूना खाता, ग्राहकों का खाता, क्रय खाता या कुछ नहीं? तो ये होगा क्रय खाता। निःशुल्क नमूने के रूप में माल वितरित किया गया, निःशुल्क नमूने नमूना है, इस प्रकार से ये माल वितरित किया गया पाँच हज़ार रुपये, तो ये कौन सा खाता कहलाया जाएगा? ये क्रय खाता कहलाया जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, बहुत ही शानदार प्रश्न थे, आशा है आपको पसंद आए होंगे। अगर आप नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में टेलीग्राम फेसबुक पर शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.